भारत में ज़्यादतर लोग गुड़ खाना पसंद करते हैं। गुड़ हमारी सेथ के लिए बहुत फाइदमंद होता है। पेट की कई बिमारियां गुड़ खाने से सही हो जाती है। गुड़ को रात के समय सोने से पहले खाया जाए तो अधिक लाबकारी होता है। इस फीडियो में आपको बताने जा रहे हैं कि लगातार साथ दिनों तक रात को सोने से पहले थोड़ा सा गुड़ खाये और देखें इसके कमाल के फाइदे। लेकिन दोस्तों हमारा अनुरोध है कि मदुमे के रोगी इसका उप्योग करने से परहेज करें। दोस्तों यदि आपको सेद बनाए रखनी है और मीठा भी खाने का शोक है तो ऐसे में आप गुड़ का सेवन कीजिए। बहुत अनुसंदान के बाद विशेशक ये इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि हर व्यक्ति को रोजाना इसका सेवन करना चाहिए जो आपके स्वास्ते के लिए बहुती लाब दैक होता है। आयरुवेट का मानना है कि गुड़ में मुझूद तत्व शरीर के एसिट को खत्म करते हैं जबकि इसके विपरीत चीनी के सेवन से एसिट की मातरा बढ़ जाती है जिससे हमारे शरीर में रोग पैदा होते हैं। दोस्तों वैद्यों की सला के अनुसार निरोगी काया और दिरगायों के लिए बोजन के बाद नियमित रूप से 20 क्राम गुड़ का सेवन करना चाहिए। प्राचिन समय से ही गुड़ को स्वास्थे के लिए अमरित माना जाता है जबकि चीनी को सफेद जहर माना जाता है। गुड़ खाने से हमारे शरीर की पाचन क्रिया में सुधार आता है जबकि चीनी एसिड पैदा करती है जो हमारे शरीर के लिए हानिकार रखोता है। पचने में 500 कैलरी उर्जा खर्चोती है तो चले दोस्तों अब जानते हैं गुड़ खाने के 20 बैतरिन फाइदे सर्दी जुकाम से रहत दोस्तों गुड़ में एंटियोक्सिडेंट और मिनरल्स पाए जाते हैं जो कि हमारे श्रीर की रोग प्रती रोधक्षमता को बढ़ाने में साइक होते हैं गुड़ के प्रती दिन सेवन से सर्दी जुकाम जैसी बिमारियां आपको चूब भी नहीं पाएंगी पाचन तंतर को ठीक करता है दोस्तों गुड़ या प्राकृतिक शक्कर खाने से खून साफ होता है रोज खाना खाने के बाद गुड़ खाने से दर्द से राहत अगर आपकी कान में दर्द हो रहा है तो आप गुड़ को घी के साथ गरम करके खाएं ऐसा करने पर कान का दर्द कुछी देर में चूमंतर हो जाएगा मासिक दर्द से राहत दोस्तों जिन मैलाओ को मासिक दर्म के दुरान दर्द रहता है उन्हें आइरन की प्रचूर मात्रा गुड में प्रचूर मात्रा में आइरन पाया जाता है इसलिए गुड एनीमिया से ग्रस्त लोगों के लिए बेहत फाइदेमंद होता है क्योंकि इसमें मुझूद आइरन खून की कमी को पूरा करता है लो तत्व से भरपूर दोस्तों गुड या आपका गला खराब रहता है तो आप गुड को अद्रग के साथ करम करके खाएं। ऐसा करने पर गले की खराश दूर हो जाएगी। केवल गुड खाने से भी ये आपके गले में जमा चिकनाहट को दूर करने का काम करता है। तवचा के लिए गुड कारी दोस्तों गुड खाने से खून के बूरे तत्व साफ हो जाते हैं जिससे तवचा में निखार आता है और कील मुहासों की समस्या भी दूर रहती है। इसलिए चाय में या लड्डू में भी इसका उप्योग किया जा सकता है। खटी डिकारे आने पर दोस्तों यदि आपको भी खटी डिकारे आती हैं तो गुड और सेदा नमक मिलाकर चाटने से इस समस्या से अराम मिलता है। उर्जा का स्तरोत दोस्तों गुड़ खाने से हमें उर्जा मिलती है जब भी थकान या कमजोरी लगे तो गुड़ खाने से तुरंट आराम मिलता है थकान और कमजोरी को दूर करने के लिए दूद के साथ गुड़ या शक्कर का सेवन कर सकते है आँखों की रोशनी बढ़ाने के लिए दोस्तो यदि आपकी आँखों की रोशनी कमजोर है तो गुड़ आपकी इस मस्या में भी मदद कर सकता है गुड़ और वाजरे की खिचणी मिला कर खाने से आँखों की रोशनी बढ़ती है दोस्तो दमा के मरीजों के लिए भी गुड का सेवन फाइदेमन होता है क्योंकि इसमें ऐलर्जी से लड़ने वाले तत्व होते हैं इसलिए दमा के मरीजों को रोजाना गुड का सेवन करना चाहिए सांस के रोग दोस्तो यदि आप सांस के रौगों से परभावित है तो गुड और सरसो का तेल मिला कर खाने से सांस के रौग दूर होते है जोडो के दर्द से रहत दोस्तो ये सधारन सा दिखने वाला गुड भी जोडो के दर्द की समस्या में फाइदमन होता है हर रोज गुर के साथ अद्रक का सेवन करने से जोडों के दर्द में अराम मिलता है कान दर्द से राहत यदि आपको या आपके परिवार के किसी भी सिदस्य के कान में दर्द है तो उन्हें गी के साथ गुर या शक्कर का सेवन करवाए इस समस्या में उन्हें अराम मिलेगा आवाज बैठ जाने पर गुड का सेवन दोस्तों कई वर ज़्यादा बोलने से या फिर ज़्यादा चिलाने से हमारा गला बैठ जाता है यानि कि हमारी आवाज दब जाती है ऐसे में गुड़ का सेवन आपके लापकारी थाबित हो सकता है पके चावल के साथ गुड़ खाने से आवाज ठीक हो जाती है अस्थमा से राहत दोस्तों अस्थमा की बिमारी से भी लड़ने में गुड़ हमारी मदद करता है इसके लिए गुड और काले दिल के लड़ू खाने से अराम मिलता है इसलिए अस्थमा के रोगियों को रोजाना गुड का सेवन करना चाहिए सर्दी में उप्योगी दोस्तों सर्दी खांसी में गुड या प्राकृतिक शक्कर से राहत मिलती है इसलिए चाय में या लड़ू में भी इसका उप्योग किया जा सकता है खटी डिकारे आने पर दोस्तों यदि आपको भी खटी डिकारे आती हैं तो गुड और सेदा नमक मिलाकर चाटने से इस समस्या से अराम मिलता है इन सब के इलावा दोस्तों भुणे चने के साथ गुड खाना भी सेद के लिए काफी फाइदे मन साबित होता है मर्दों के लिए इससे खाना काफी बढ़िया होता है अकसर पूर्ष बोड़ी बनाने के लिए जिम में जाकर कसरत करते हैं ऐसे में उन्हें गुड और चने का सिवन जरूर करना चाहिए इससे मसल्स मजबूत होते हैं और श्रीर को भी कई फाइदे मिलते हैं दोस्तों चने के साथ गुड खाने से ये मसल्स बनाने चेहरा निखारने, मोटापा कम करने, कबज दूर करने, दिमाग तेज करने, दात मजबूत करने, दिल के रोगों को दूर करने, हड़िया मजबूत करने, आधी का काम करता है और इसके साथ ही चने के साथ गुड खाने से पूर्ष रोगों में फाइदा मिलता है जी हाँ चने और गुड़ खाने वाला व्यक्ति सदयव जवानी का एहसास करता है मरदाना कमजोरी दूर होकर श्रीर हुष्ट पुष्ट रहता है श्रीर में बलवीरे तेज बना रहता है और आपकी मरदाना ताकत को भी बढ़ाता है जिससे आपका वैवाहिक जीवन भी खुशाल रहता है दोस्तों अगर गुड़ और चने के फाइदों के बारे में आप विस्तार पूर्वक जानना चाते हैं तो इस समद्ध में हमने एक वीडियो अपने चैनल पर डाली हुई है उसका लिंक आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं तो देखा दोस्तों ये सधारन सा दिखने वाला गुड़ हमारे लिए कितना फाइदे मंद है हम दावा करते हैं कि आप गुड़ के इन फाइदों के बारे में बिलकुल भी नहीं जानते होंगे और इसके इतने सारे फाइदे सुनकर आप दंग रह गए होंगे तो अगर आप भी इसके इन धेर सारे फाइदों का बरबूर लाब उठाना चाहते हैं तो आप रोजाना गुड़ का सेवन करना शुरू कर दीजिए आप दिन में कभी भी गुड़ का सेवन कर सकते हैं चाहे वो सुबह खाली पेट हो या फिरात सोने से पहले लेकिन ध्यान रहे दोस्तों मदु में यानि की शुगर के मरीज गुड़ का सेवन करने से परहेज करें क्योंकि इसमें हाई शुगर होती है और ये उनका शुगर लेवल बढ़ा सकता है तो दोस्तों ये हैं हमारी आज की खास वीडियो जिसमें हमने आपको बताए कि लगातार साथ दिनों तक राप को सोने से पहले थोड़ा सा गुड़ खाएं और देखें इसके कमाल के फाइदे उमीद है आपको मरी ये जानकारी पसंद आई होगी दोस्तों आपको मरी ये वीडियो कैसी लगी इसके बारे में अपनी राइज जरूर दें अगर आपको मारी ये जानकारी पसंद आए तो इस वीडियो को अपने दोस्तों से जरूर शेयर करें क्यूंकि दोस्तों आप लोगों का एक शेयर हमारे लिए बेहत माईने रखता है और आप लोगों का एक शेयर किसी की जिन्दगी भी संवार सकता है लाइक और कमेंट करके इस वीडियो के बारे में अपना फीड़बैक भी दें और हमारे चैनल लाइफ एक्स को सबस्क्राइब करना ना भूले कीप शेरिंग एंड कीप सिपोर्टिंग अस हम आपको जल्दी मिलेंगे एक और ने वीडियो के साथ थैंक्स वर वाचिंग